यदि आपने जल्दी जल्दी गए और कुछ मंत्र पाठ किया, फूल वूल चढ़ाए और निकल पड़े, जो मांगना है मांग लिया, तो इसका मतलब क्या हुआ? आपने कुछ चीजें बोली तो जरूर, लेकिन कनेक्ट नहीं हुए, जुड़े नहीं, संबंधित नहीं हुए, परमात्मा से संपर्क नहीं हुआ आपका। आपने कॉल तो लगाई लेकिन कॉल लगी नहीं है, फोन मिला नहीं है, बात हुई नहीं है। इसलिए ध्यान रख लेना, हर किसी व्यक्ति को अपने पूजा पाठ के साथ अपने प्रभु का गुणगान करते करते इतना शांत और एकाग्र हो जाइए कि आप खुद को भुला दें और उसी की याद बनी रहे, और उसके बाद महसूस करें वो प्रकाश आपके माथे पर, सिर पर फैल रहा है। परमात्मा की उन पवित्र किरणों को महसूस करते हुए और फिर अपने अंदर वो शक्ति को महसूस करो जो वहां से आ रही है। शुरू में आपको लगेगा कि पता नहीं प्रकाश आ रहा है या नहीं आ रहा, लेकिन प्रकाश आएगा। लाइट आए तभी हमें महसूस हो, नहीं, आप अनुभव करो कि कृपा आ रही है, शांति आ रही है, शांत हो रहा हूं। जैसे ही आप लंबा गहरा सांस लेकर छोड़ें और ध्यान टिकाएं और कहें शांति मिल रही है, और अपने को कहें शांत शांत शांत, तो आपके हृदय में महसूस होगा कि मैं शांत हो रहा हूं। और जैसे कहेंगे परमात्मा का आनंद मुझे प्राप्त हो रहा है, उस आनंद रस में मैं भीग रहा हूं, तो अपने चेहरे पर आनंद को लाना और सच में कनेक्ट हो जाएंगे आप, आनंद से कनेक्ट हो जाएंगे। एक बात और याद रखना, भगवान मेरा दुख दूर करे ये सबकी कामना है, लेकिन ये कामना पूर्ण तब होती है जब आप अनुभव करते हैं कि मैं सुखी हो रहा हूं, कृपा हो रही है, दया हो रही है, दुख हट रहा है, बीमारी भाग रही है, मैं उस प्रोसेस में चल पड़ा हूं, उस प्रक्रिया में चल पड़ा हूं जिसमें मेरा उद्धार होना शुरू हो गया, मेरा सवेरा होना शुरू हो गया, मेरा अंधेरा छट रहा है, रोशनी आने लगी है। ये आस जैसे बनने लग जाएगी, कृपा होनी शुरू हो जाएगी। आस बनाना शुरू करिए।
और अगर आस है नहीं और आप क्या सोचते हैं कि कह नहीं सकता बात बनेगी भी या नहीं बनेगी, क्योंकि मैं तो प्रार्थना करता रह जाता हूँ और मेरी प्रार्थनाओं को मेरा भगवान सुनता ही नहीं, मैं तो यहाँ भी गया, मैं तो वहाँ भी गया, सब जगह जाके देख लिया, लेकिन बात नहीं बनी, अब भी पता नहीं आगे कुछ बात बनेगी नहीं बनेगी। ये निराशा वाली बातें आपको आगे नहीं जाने देती। इसलिए प्रार्थना है, अपने आप को संयुक्त करें भगवान से। जप करने का जो तरीका है आपका, ये भी भगवान से जुड़ने का तरीका। भगवान का कीर्तन करते हैं, वो भी आपको भगवान से जोड़ता है। आप प्रार्थना करते हैं, प्रार्थनाएं भगवान से जोड़ती हैं। लेकिन सबका एक ही नियम है, जाप करते करते इतने तल्लीन हो जाइए कि आप जहां बैठे हैं आपको अपनी होश न रहे। भजन करते करते इतने तल्लीन हो जाएं कि आप खुद को भुला दें, तभी पता लगेगा कि कनेक्ट हो गए। मंत्र जाप करें, भजन करें, पूजन करें, सबका वही नियम है कि उस बिंदु तक अपने आप को पहुंचाइए कि आप जहां बैठे तल्लीन हो गए, उसी में लीन हो गए, उसी में खो गए। जैसे ही आप खो जाएंगे तो इसका मतलब कनेक्ट हो गए। पहचान क्या है? दुनिया के विचार हटें, दुनिया गई दिमाग से और दुनिया के मालिक का प्यार आ गया और आप खो गए, बस कनेक्ट हो गए। तो कनेक्ट होना बहुत जरूरी है। सेवा करते हुए कनेक्ट हो जाइए। जैसे भाई कन्हैया को सेवा मिली दसवीं पातशाही गुरु गोविंद सिंह जी महाराज की, युद्ध के समय में पानी पिलाने का काम कर रहे थे, तो अपने युद्ध में घायल सैनिकों को पिलाते पिलाते दुश्मन सैनिक भी जो पड़े थे और पानी मांग रहे थे उनको भी पिलाया। तो किसी ने आके शिकायत कर दी कि भाई कन्हैया ने तो उनको भी पानी पिला दिया जिनके मरने की उम्मीद करते हैं हम, उन्हें जिला रहा है। तो उनको बुलाकर पेश किया गया गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के सामने। तो गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने पूछा कि क्या कर रहे थे? बोले सेवा। कैसी सेवा? बोले जो आदेश मिल गया कि पानी पिलाओ घायलों को, तुमने तो दुश्मन को भी पानी पिलाया। बोले मुझे तो मेरे गुरु का रूप इधर भी दिखाई दे रहा था, उधर भी दिखाई दे रहा था।
जो भी दर्द का मारा है उसमें मेरे गुरु का रूप दिखाई दे रहा था और ये पानी नहीं था, ये तो मेरे गुरु की कृपा जा रही थी वहां तक, उन सब तक वो कृपा पहुंच रही थी, क्योंकि मेरा गुरु किसी के लिए भेद नहीं करता। वो तो सूरज की किरणों की तरह सब पर एक साथ बरस रहा है, बादल बनकर सब पर बरस रहा है। उसके भाव सुनते ही उन्होंने गले लगाया उसको। सेवा वाला व्यक्ति पक्षपाती हो जाए तो फिर सेवा नहीं रहती। जो सच्चे सेवा वाले लोग रहे हैं उन्होंने तो अपनी सेवा से ही भगवान को पा लिया। इसलिए अगर आपको मौका मिले, आपके दरवाजे पर कोई आए, कभी भी अपमान मत करो। लोगों को लगता है दरवाजे पर आया तो बैठा हो बाहर, इंतजार कराओ। वो भी लोग हैं जिनको जब पता लगता है तो जाते हैं, आदर मान देकर आते हैं। हम लोगों को ध्यान है, हम लोगों ने जब पहला मंदिर बन रहा था, लगभग 24 मंदिर हम लोगों ने पूरे देश में स्थापित कराए। दिल्ली में पहला मंदिर बन रहा था तो उसके लिए लोग अपना अपना योगदान देने के लिए आते थे। एक परिवार के लिए लोग गए मांगने के लिए और उस घर में कोठी में चले गए। वहां तो जवान बेटा उनका चला गया था। अब ये बेचारे, इनको तो पता ही नहीं था। वहां गए, देखा हालत खराब है, सब रो रहे हैं बैठे, हाथ जोड़ के वापस जाने लगे। वहां से एक महिला उठी, बोले कैसे आए थे? बोले हम तो मंदिर बन रहा है ना उसके लिए आए थे। रोती हुई बोली मेरे तो दाता ही चला गया घर से, जिसके कारण मेरे घर में रौनक थी और जिसने कभी किसी को खाली नहीं लौटाया वही चला गया, हम तो अब कुछ नहीं रह गए। अब इन्होंने प्रार्थना की, हाथ जोड़कर कहा उसको शांति मिले, ये घर फिर से आबाद हो। और ये लोग बाहर आ गए। कोठी से बाहर निकलकर जैसे ही सड़क पर जा रहे थे आगे, पीछे से वो उस घर से निकलकर एक बूढ़ा, एक बुजुर्ग आदमी बाहर आया। उसने आवाज दी, भाई रुको आप लोग। उन्होंने कहा मैं उस बच्चे का पिता हूं। और वो सिख फैमिली थी, सिख परिवार था वो। उसने कहा मेरे बेटे ने कभी अपने दरवाजे से किसी को खाली नहीं लौटाया, तो आज उसका पिता भी खाली नहीं लौटाएगा। लेकर जाओ, लेकर जाओ, पुण्य करने के लिए आए हो, मेरे घर को आबाद करने आए हो, दुआ देने आए हो। भाई पता नहीं कौन सा जीवन का दुख है, कोई कर्म रहा होगा कि दुख बनकर आया जीवन में, लेकिन तुम लोगों को मैं खाली नहीं जाने देना चाहता। फिर से मेहर हो मेरे घर पर, मेरे पोते पोती इतने बड़े इंसान बने, उनके हाथों से बड़े बड़े काम हो। दुआ करो उन बच्चों के लिए। और उनका वो लेकर उन लोगों ने सिर पर रखकर ऐसे ही हाथ रख करके वापस आए। मेरा वहां कार्यक्रम हो रहा था मंदिर में, जहां मंदिर बन रहा था। वो लोग स्टेज के पास आगे चलते हुए सीधे उन्होंने कहा कि हम कुछ कहना चाहते हैं। मैंने कहा बताओ। बोले ऐसे ऐसे घटना हुई और ये राशि हम लेकर आए तो पहले आपके हाथ में देकर उसके बाद रसीद तो हम काट के आ गए हैं, उसके बाद इसको यहाँ लगाने के लिए इसके लिए ईंटें आए और जैसे बने तो पहले ईंट उस बच्चे के नाम से लगनी चाहिए जिसके पिता ने दिया है। भावना होती है लोगों में। और ये नहीं सोचे मैं देने वाला, उसने इस लायक बनाया ना। अगर भगवान ने हमें इस लायक बनाया है तो कोशिश करो ये इस लायक बने रहें। नाक भौं सिकोड़ना शुरू कर दें वो ठीक नहीं है। थोड़ा थोड़े में से थोड़ा सही। सम्राट अशोक ने सब दान कर दिया था और जाकर वो बौद्ध विहार में आश्रम में रह रहे थे, लेकिन आदत थी कि रोज दे करके ही खाएंगे। और एक दिन क्योंकि कुछ भी नहीं रखा अपने पास, भिक्षुक लोग भिक्षा मांगते हुए उन्हीं के पास कुटिया में आ गए और उस दिन देने के लिए उनके पास कुछ नहीं था। आधा अनार खाकर रखा हुआ था साइड में। उस दिन उपवास था, मन में था कि शाम को इतना सा और ले लेंगे। जैसे ये भिक्षुक लोग आए और इन्होंने तीन लोग खड़े थे, एक साथ आवाज दी भिक्षाम दे। सम्राट अशोक हाथ में केले का पत्ता पकड़ा और उसके ऊपर आधा अनार रखकर और दोनों हाथों में लेकर और खड़े हो गए। बोले, आज इस सम्राट के पास देने के लिए सिर्फ यही है, आधा अनार है। ऐसे करके दिया और वो ऐसे ही लेकर गए पत्ते को, और सब जितने भी भिक्षुक थे सब इकट्ठे हो गए। बोले, और कोई भिक्षा आज ग्रहण नहीं करनी। सम्राट अशोक का दिया हुआ अनार का ये जो आधा भाग है, इसका एक एक दाना सब ले लो। एक दाना मुंह में रखकर तृप्ति अनुभव की, दोनों हाथ हृदय पे रखकर। कितने बड़े भाव से उस आदमी ने दिया। और इसी कारण तो आज भी आप देखिए, हमारे नोट से लेकर हमारे देश की पहचान में सम्राट अशोक दिखाई देता है, अशोक चिन्ह दिखाई देता है। कितने लोग क्या-क्या जोड़कर चले गए वो तो याद नहीं रहता, लेकिन कौन-कौन क्या-क्या कर गए, क्या दे गए, वो जरूर दुनिया में याद है। जोड़ने वाले तो बहुत कोई जोड़ गए, अपने बच्चों के लिए छोड़ गए, लेकिन उनकी कोई पहचान नहीं रही दुनिया में। इस लोक में भी पहचान उन्हीं की और परलोक में भी पहचान उन्हीं की, जिन्होंने सेवा की है, चाहे धन से, चाहे तन से, चाहे मन से, जिन्होंने जिस भी रूप से भगवान से जुड़े रहे। जो भी तरीका आपके पास हो भगवान से जुड़िए जरूर। जिन्हें जुड़ना आ गया उन्हें अपना कल्याण करना आ गया। भगवान श्री कृष्ण समझाते हैं कि ये मेरा आदेश है कि तुम इस दुनिया में सुकृत कर रहे हो या दुष्कृत कर रहे हो, सबसे मुक्ति पा जाओ। बुद्धि का प्रयोग इस तरह से करो कि दुनिया में उलझने से नहीं, सुलझने की कोशिश कीजिए, ऊपर उठते हुए चलो। और हर पल तस्मात् योगाय युज्यस्व, योग का प्रयोग करो। योग के माध्यम से, ध्यान योग के माध्यम से भगवान से जुड़ने वाले बन जाओ। और बुद्धि उसी तरफ लगाओ कि तुम्हारी बुद्धि परमात्मा से जोड़ने वाली बने। वो तरीका अपनाओ जिससे आप भगवान के हो सकें, भगवान की तरफ जा सकें। इसलिए कहते हैं ना, मौका जब भी मिले, गुरु का दर हो या भगवान की याद जहां भी जा जाकर आती हो, वहां पहुंचते ही सिर झुकाओ अपना, उसे याद करो। जिस भी बहाने से भगवान याद कराता है याद करिए। गुरु का दर मिल जाए तो कहते हैं ना कि झुको है हजरत तालिब, दरे हबीब है ये।
कि उस प्यारे का दरवाजा है। झुको ए हजरत तालिब, दरे हबीब है ये, यही है वो दर जहाँ सर झुकाए जाते हैं। इस दुनिया के आगे नहीं, दुनिया के मालिक के आगे सर झुकाओ, क्योंकि जब आपको ये सिर झुकाना आ जाए, नाम जपना आ जाए, तो ये याद रख लीजिए आपको जुड़ना आ गया भगवान से। अपना भोजन का एक कण भी मुख में रखते हो, उसको धन्यवाद देकर, उसका शुक्र मनाकर अपने भोजन को प्रसाद बना लीजिए। अपनी कमाई में से कुछ भाग पवित्र कार्यों में लगाकर और फिर अपने घर में यूज करने के लिए तैयारी कीजिए। आपका धन भी प्रसाद बन जाएगा, भगवान का अमृत प्रसाद होगा, वो आपका कल्याण करेगा। हर स्थिति में भगवान से हम कैसे जुड़ सकते हैं, कैसे अपने आप को मिला सकते हैं, यही बुद्धि योग अपनाना चाहिए। बुद्धि को इस तरह बना लें कि हम हर स्थिति में जुड़े रहें, भगवान से जुड़ना आ जाए, इसी को भगवान कृष्ण ने योग कहा है। और मजा ये है कि सारे Gita के हर अध्याय को देखिए, उसी के साथ भगवान ने एक शब्द का प्रयोग किया है, योग। पहला अध्याय विषाद योग। विषाद मतलब निराशा, निराशा को भी योग बना दिया। हमारी निराशा वो भी योग बन जाए, मतलब आपकी यात्रा परमात्मा की ओर हो जाए। कहां पहुंचना चाहते, मंजिल क्या है? भगवान। एक एक कदम आगे बढ़ा रहे हैं भगवान की ओर, तो भोग से योग की ओर यात्रा, प्रदर्शन से आत्मदर्शन की यात्रा, चिंता से चिंतन की यात्रा, कोलाहल से मौन की यात्रा, शोर की दुनिया से शांति की दुनिया की यात्रा, अर्जन से विसर्जन की यात्रा और व्यथा से व्यवस्था की यात्रा। आपको ये शब्द सुन के अच्छा लग रहा है, लेकिन चिंतन नहीं हो रहा।
परम पूज्य श्री sudhanshu ji maharaj एवं ध्यान गुरु Dr Archika दीदी के सानिध्य में Vishwa Jagriti Mission द्वारा 26 से 30 नवंबर 2024 तक श्री कृष्ण ध्यान योग का आयोजन किया जा रहा है।
Vishwa Jagriti Mission पिछले कई वर्षों से अलग-अलग स्थानों पर ध्यान साधना शिविर आयोजित करता आ रहा है, जिनमें अयोध्या, मनाली, ऋषिकेश जैसे पवित्र स्थानों पर विशेष तौर पर ध्यान के शिविर लगाए जाते हैं। इन शिविरों के माध्यम से अब तक हजारों साधकों ने महाराज श्री से साधना के द्वारा अपने मन को एकाग्र कर अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण करना सीखा। ये पहली बार है जब महाराज श्री भगवान श्री कृष्ण की नगरी में ध्यान साधना आयोजित करवाने जा रहे हैं। इस कार्यक्रम में द्वारका तीर्थ दर्शन के साथ-साथ गोमती स्नान, समुद्री सैर, जप तप और ध्यान करने का भक्तों को सुनहरा अवसर प्राप्त हो रहा है। द्वारका तीर्थ में साधकों के सुखद आवास के लिए सर्व सुविधा युक्त वातानुकूलित कमरे, होटल और धर्मशालाएं आरक्षित करवाई जा रही हैं। ध्यान साधना शिविर में भाग लेने वाले साधकों के लिए स्थान सीमित हैं। जल्द ही अपना स्थान सुनिश्चित करें और अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।